क्या आपको पता है कि अगर आपके आसपास किसी ब्रांड की डीलरशिप है तो आप उस ब्रांड के सामान को होलसेल करके अच्छे पैसे कमा सकते हैं। अगर आप किसी ब्रांड की फ्रेंचाइज लेने का सोच रहे हैं तो आप पतंजलि की फ्रेंचाइज ले सकते हैं। पतंजलि के उत्पाद लोगों के द्वारा बहुत पसंद किए जाते हैं। कुछ ही सालों में पतंजलि भारत का जाना माना ब्रांड बन गया है। अगर आप पतंजलि की फ्रेंचाइज लेते हैं तो आपको ये डर नहीं होगा कि आपका बिजनेस चलेगा या नहीं। आइए जानते हैं कि पतंजलि की डीलरशिप कैसे ली जाती है। पतंजलि की डीलरशिप कैसे ले? अगर आप पतंजलि की डीलरशिप लेना चाहते हैं तो आपको पतंजलि की डीलरशिप ऑनर से संपर्क करना होगा। जब आपको डीलरशिप मिल जाए मिल जाए उसके बाद आप हर महीने पतंजलि के उत्पादों का टेंडर खरीद सकते हैं। उन उत्पादों को होलसेल करके आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं। आप चाहे तो उन उत्पादों का रिटेल बिजनेस भी कर सकते हैं। दोनों ही माध्यमों से आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। पतंजलि की ऑनलाइन franchise Kaise le? क्या आपको पता है आप पतंजलि की फ्रेंचाइज ऑनलाइन भी ले सकते हैं? जी हाँ, यह मुमकिन है। पतंजलि की ऑनलाइन फ्रेंचाइज लेने के लिए आपको पतंजलि की ही अधिकारी mail I D Patanjali dealership Patanjali dot dealership at the rate Gmail dot com पर फॉर्म भर के मेल करना होगा, जिसके बाद पतंजलि का हेड ऑफिस आपके फॉर्म को देखेगा। अगर उन्हें सारी जानकारी ठीक लगेगी तो आपको पतंजलि की फ्रेंचाइज मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसके लिए आपको जगह कितनी चाहिए। पतंजलि की फ्रेंचाइज लेने के लिए आपको के पास कम से कम तीन सौ पचास वर्ग फीट की जगह होनी चाहिए। सिर्फ इतना ही नहीं, जहां पर आपकी दुकान हो उस एरिया की आबादी कम से कम एक लाख होनी चाहिए। अगर आप ये दोनों शर्तें पूरी करते हैं तो आप पतंजलि की फ्रेंचाइज ले सकते हैं। तो इसी तरह आप पतंजलि की फ्रेंचाइज ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि इस बिज़नेस में लागत कितनी आएगी। कोई पतंजलि की फ्रेंचाइज की लागत महंगी है। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तभी आप पतंजलि की फ्रेंचाइज ले सकते हैं। पतंजलि की फ्रेंचाइज लेने के लिए लगभग पाँच से सात लाख रुपए का खर्चा आता है। अब बात करते हैं इसके अंदर कमाई कितनी होती है।
जैसा कि आपको पता है कि पतंजलि एक जाना माना ब्रांड है, लोगों को इसके उत्पादों पर भरोसा है। ऐसे में अगर आपकी दुकान सही जगह पर होगी तो आपकी दुकान में अच्छी बिक्री होगी। जब बिक्री अच्छी होगी तो आपकी कमाई भी अच्छी होगी। ये था पतंजलि का। अब बात कर लेते हैं पतंजलि फ्रेंचाइज का भविष्य क्या है। कोई भी बिजनेस करते हैं तो हमें उसका भविष्य भी पता होना चाहिए। अब देश से लेकर विदेशों तक में हर जगह आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स की ज़बरदस्त डिमांड बढ़ गई है। हर कोई हर्बल प्रोडक्ट्स का ही प्रयोग कर रहा है और जब भी बात हर्बल प्रोडक्ट की आती है तो हर किसी के जहन में सबसे पहला नाम पतंजलि का ही आता है। तो इसके ये था Patanjali business idea. और इस भी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। धन्यवाद।